क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण। आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं सबसे खास लोकप्रिय कार्यक्रम kundli darshan में। और kundli darshan के इस विशेष कार्यक्रम में आज बात करेंगे 26 अक्टूबर को बुध के राशि परिवर्तन के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि 26 अक्टूबर को बुध कर रहा है वृश्चिक राशि में प्रवेश। तो वृश्चिक राशि में प्रवेश करने से इन सात राशि वालों पर छा सकते हैं संकट के कुछ बादल। तो आपकी राशि इन सात राशि में से तो नहीं है, और बाकी बचे हुए किस राशि वालों को क्या कुछ लाभ मिल सकता है, इस कार्यक्रम में इन्हीं बातों पर चर्चा करेंगे। 26 अक्टूबर की रात आठ बजकर छियालीस मिनट पर बुध तुला राशि से निकलकर वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे और 1 जनवरी 2019 मंगलवार के दिन सुबह नौ बजकर उनचास मिनट तक, यानी लगभग दो महीने छः दिनों तक यहीं पर रहेंगे। और इस बीच 17 नवंबर को सुबह सात बजकर दो मिनट पर बुध वक्री भी हो जाएंगे और 6 दिसंबर को पूरा दिन पार करके देर रात दो बजकर चौवन मिनट तक वक्री रहेंगे। उसके बाद फिर से वृश्चिक राशि में ही मार्गी हो जाएंगे। भारतीय ज्योतिष के अनुसार बुध मिथुन और कन्या राशि के स्वामी हैं। ये ज्योतिष विद्या, शिल्प, कला, कंप्यूटर, वाणिज्य और चतुर्थ तथा दसम स्थान के कारक भी माने जाते हैं। खास करके बुध बुद्धि और वाणी के देवता कहलाते हैं। दिमाग से मेहनत करने वाले व्यक्ति तथा वाणी से किए जाने वाले कार्यों पर इसका सीधा-सीधा प्रभाव पड़ता है। साथ ही शरीर में मुख्य रूप से गले और कंधों पर इनका प्रभाव रहता है। इसके साथ ही कई बार चर्म रोग भी बुध के अशुभ प्रभाव होने से होता है। फिलहाल बुध के वृश्चिक राशि में इस गोचर का विभिन्न राशि वालों पर अलग-अलग असर होगा। तो किस राशि वालों पर बुध के इस गोचर का क्या कुछ होने वाला है प्रभाव, उस स्थिति में शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए और अशुभ फलों से बचने के लिए आपको क्या कुछ उपाय करना चाहिए, अब हम इन्हीं बातों पर चर्चा करेंगे। शुरुआत करेंगे सबसे पहले मेष राशि से, फिर क्रमशः बारी-बारी से अंतिम राशि वाले मीन राशि वालों के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं तो वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब लिखे हुए बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर जस्ट बगल में घंटी के आकार के बेल आइकॉन के बटन को जरूर प्रेस कर दें, जिससे आपको इस चैनल पर अपलोड होने वाली सभी वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के रूप में आपके मोबाइल तक प्राप्त हो जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं बुध के इस राशि परिवर्तन से। सबसे पहले मेष राशि वालों के जीवन में क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। मेष राशि वाले बुध आपके राशि से आठवें स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से 1 जनवरी 2019 तक आपके जीवन में आपको कुछ अच्छे परिणाम देखने को मिल सकते हैं। यदि स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बात करें तो स्वास्थ्य आपका उत्तम बना रहेगा, आपके कंधे मजबूत होंगे और यदि पिछले कुछ समय से आप गले से संबंधित परेशानियों से घिरे हुए हैं तो अब आपको छुटकारा मिलने वाला है। 1 जनवरी 2019 तक बुध के शुभ फल को बनाए रखने के लिए एक मिट्टी के बर्तन में साबुत मूंग भरकर उसका ढक्कन बंद करके बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। इससे आपको अच्छे फल जरूर प्राप्त होंगे। इसके साथ ही बुध के अष्टम भाव में गोचर करने से आपको कुछ बातों पर विशेष ध्यान भी रखना चाहिए। खास करके कोई भी फैसला अचानक से आपको लेने से बचना चाहिए। अचानक में लिया हुआ फैसला आपको आर्थिक रूप से नुकसान पहुंचा सकता है। अब आइए बात करते हैं वृषभ राशि वालों के जीवन में क्या कुछ हो सकता है प्रभाव। वृषभ राशि वाले बुध आपके राशि से सातवें स्थान पर गोचर करेंगे और बुध के इस गोचर के प्रभाव से जीवन साथी के साथ आपके संबंध बेहतर होंगे, क्योंकि सातवां घर वैवाहिक जीवन को विशेष रूप से दर्शाता है और इसके साथ ही आपके धन में भी बढ़ोतरी होने के संकेत दिख रहे हैं। और यदि आपको मुकदमे आदि में किसी प्रकार की उलझन में आप फंसे हुए हैं तो उसमें आपको विजय प्राप्त होने के भी संकेत दिख रहे हैं। इसके अलावा 1 जनवरी 2019 तक समुद्री व्यापार भी आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। अतः 1 जनवरी 2019 तक बुध के शुभ फल को और भी ज़्यादा बनाए रखने के लिए सवा मीटर हरा कपड़ा दान करें, यह आपके लिए बेहतर होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले बुध आपकी राशि से छठे स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपके दोस्त आपको सहयोग करने वाले हैं। आपके मुंह से निकले हुए शब्द प्रभावशाली होंगे। अगर आप धैर्य रखेंगे तो आपको अधिक धन लाभ हो सकता है। आपको व्यापार में और शिक्षा संबंधी कार्यों में भी भरपूर लाभ होने के योग दिख रहे हैं। लेखन कार्यों और कृषि कार्यों से भी फायदा मिलने के संकेत दिख रहे हैं। किसी वाद विवाद या झगड़ों में फैसला आपके पक्ष में होगा। अतः आज से लेकर 1 जनवरी 2019 तक बुध के शुभ फल को बनाए रखने के लिए 45 दिन तक गाय को हरा चारा खिलाएं। यह आपके लिए स्थिति को और भी ज़्यादा उत्तम बना देगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि में बुध के इस गोचर परिवर्तन से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। बुध आपकी राशि से पांचवें स्थान पर गोचर करेंगे और कर्क राशि में बुध के इस गोचर से आपके पिता के साथ आपको कुछ परेशानी हो सकती है। जीवन साथी के साथ आपके संबंधों में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही आपको गुरु से सहयोग प्राप्त करने के लिए कोशिश करना होगा। लेकिन एक बात का आपको फायदा हो सकता है, यदि आप कुछ इंटरव्यू वगैरह देने के बारे में सोच रहे हैं या इस अवधि में आप इंटरव्यू देते हैं तो निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होने के भी योग दिख रहे हैं। अतः 1 जनवरी 2019 तक बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए और शुभ फल बनाए रखने के लिए, सुनिश्चित करने के लिए गरीब व्यक्तियों को ऊनी वस्त्र का दान करना आपके लिए हर तरीके से बेहतर होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर परिवर्तन से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। सिंह राशि वाले बुध आपकी राशि से चौथे स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपकी माताजी के स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव बना रह सकता है।
आर्थिक रूप से स्थिति अधिक ठीक-ठाक नहीं रहेगी। भूमि, भवन और वाहन का लाभ पाने में भी आपको कुछ परेशानी हो सकती है। पारिवारिक सुख पाने के लिए भी आपको कुछ अधिक कोशिशें करनी होगी। अतः 1 जनवरी 2019 तक बुध के अशुभ फलों से बचने के लिए और शुभ फल को सुनिश्चित करने के लिए मंदिर में जल दान करें और सफेद वस्त्रों का दान करें। इससे आपको लाभ मिलेगा। यहाँ तक कि सफेद वस्त्र पहनना भी आपके लिए लाभदायक रहेगा। अपने आप को अपने पारिवारिक सुख की प्राप्ति करने के लिए आपको हरे चीजों का दान करना भी शुभ प्रदान करने वाला है। साथ ही विधारा की जड़ को ताबीज में डालकर गले में पहनने से या कमर में बांधने से कमर संबंधी, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां जो आपके जीवन में यदि हो रही है तो वो भी दूर हो सकती है। अब आइए बात करते हैं कन्या राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर परिवर्तन से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। कन्या राशि वाले बुध आपकी राशि से तीसरे स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपके जीवन में बहुत कुछ अच्छे परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं। खास करके इस अवधि में भाई बहनों का साथ आपके साथ बहुत मधुर संबंध रहने वाले हैं। जीवन साथी के साथ भी आपके संबंध बेहतर होंगे। पारिवारिक सुखों में बढ़ोतरी होगी। आपकी आर्थिक स्थिति पहले से मजबूत होगी। आपके पास पैसों की कमी नहीं होगी। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा बना रहेगा। अतः 1 जनवरी 2019 तक बुध के शुभ फल को बनाए रखने के लिए सुबह उठकर फिटकरी से अपने दांत को साफ करें। साथ ही बुध यंत्र यदि आप किसी पंडित जी से सिद्ध करवा के अपने घर में स्थापित कर सकते हैं तो वह भी आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर से क्या कुछ होने वाला है आपके जीवन में प्रभाव। तुला राशि वाले बुध आपके राशि से दूसरे स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको आर्थिक रूप से फायदा मिलने में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। आपको संतान सुख पाने में भी कुछ हद तक परेशानी हो सकती है। साथ ही व्यापार में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। कई बार ऐसी स्थिति भी बन सकती है कि आपके पास धन होते हुए भी आप उसका सही दिशा में उपयोग ना कर पाएं। अतः 1 जनवरी 2019 तक बुध की शुभ स्थिति सुनिश्चित करने के लिए, अशुभ फलों से बचने के लिए अपने पास चांदी की कोई ठोस गोली रखें और इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होने वाली है।
अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि वालों के जीवन में बुध के इस राशि परिवर्तन से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। बुध आपके राशि से पहले भाव में ही गोचर करेंगे, अर्थात आपकी राशि में ही गोचर करेंगे और बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको 1 जनवरी 2019 तक पैसों की कमी नहीं होगी, बल्कि आपके धन में वृद्धि ही वृद्धि होने वाली है। इस दौरान आप काफी खुश रहेंगे और सुख के समय आज आपको इस अवधि से मान के चलें कि व्यतीत होने वाला है। पूरे बुध के इस गोचर के समय आपके जीवन में हर प्रकार की कामयाबी आपको मिलता हुआ नजर आएगा। इसके साथ ही कैरियर में भी आपको लाभ मिलने के योग दिख रहे हैं। अतः बुध के शुभ फल को बनाए रखने के लिए 1 जनवरी 2019 तक हरे रंग की चीजों का उपयोग में लाने से आपको बचना चाहिए। हालाँकि बुध के लिए हरे चीजों का उपयोग किया जाता है, लेकिन आपको हरे रंग का किसी चीज का उपयोग ना करें, यह आपके लिए बेहतर है। अब आइए बात करते हैं धनु राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। बुध आपके राशि से 12वें स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपके परिवार में भौतिक सुख साधनों में वृद्धि होने के संकेत साफ-साफ दिख रहे हैं। इसके साथ ही आपके धन में भी वृद्धि होगी, आर्थिक पक्ष पहले से मजबूत होगा। साथ ही सामाजिक दृष्टिकोण से आप पहले से खुद को बेहतर रूप से प्रस्तुत कर पाएंगे और साथ ही समाज में आपको मान सम्मान और प्रसिद्धि में वृद्धि होने के संकेत दिख रहे हैं। इसके अलावा आपको सैया सुख की प्राप्ति भी होने वाली है, अर्थात जिस्मानी सुख भी आपको प्राप्त होगा। अतः बुध के शुभ फल को बनाए रखने के लिए 1 जनवरी 2019 तक अधिकतर पीले और हरे रंग का वस्त्र आपको पहनना चाहिए। इससे आपके सारे काम बनते हुए नजर आएंगे। अब आइए बात करते हैं मकर राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। मकर राशि वाले बुध आपके राशि से 11वें स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको आर्थिक रूप से धन की हानि हो सकती है, आपकी आमदनी में भी कमी आ सकती है। 1 जनवरी 2019 तक आप जो भी फैसला करें बहुत ही सोच विचार कर ही करें और अपने समय को खास करके व्यर्थ ना करें। आपका समय बहुत अनमोल है, इसे बचा कर चलें। तो 1 जनवरी 2019 तक अशुभ फलों से बचने के लिए और अपनी स्थिति ठीक-ठाक बनाए रखने के लिए अपने गले में तांबे का पैसा धारण, धारण करना। यदि आप गले में धारण नहीं कर सकते हैं तो अपने पर्स में, अपनी जेब में ही तांबे का कोई सिक्का धारण करना, रखना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। बुध आपके राशि से दसवें स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से जीवन साथी के साथ आपके संबंध बेहतर रहेंगे। आपका जीवन यापन बेहतर तरीके से संपूर्ण होगा। कठिन परिस्थिति में भी भाग्य का आपको पूरा पूरा सहयोग प्राप्त होगा। इसके साथ ही आपके आमदनी में वृद्धि होने के संकेत दिख रहे हैं। इनकम आपका निश्चित रूप से ग्रोथ करने वाला है। आपके पिता की भी तरक्की होने के योग बन रहे हैं। तो 1 जनवरी 2019 तक बुध के इस शुभ फल को बनाए रखने के लिए मां दुर्गा की उपासना करें। हो सके तो अपने घर में किसी पंडित जी से सिद्ध करवाकर दुर्गा विषा यंत्र का धारण करें। इससे आपके घर में खूब उन्नति प्रगति होने वाली है। अब आइए बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि वालों के जीवन में बुध के इस गोचर प्रभाव से क्या कुछ होने वाला है प्रभाव। मीन राशि वाले बुध आपकी राशि से नौवें स्थान पर गोचर करेंगे। बुध के इस गोचर के प्रभाव से आपको मेहनत के बल पर भाग्य का सहयोग प्राप्त होगा। उचित मेहनत से आपको धन की प्राप्ति जरूर होगी। साथ ही आपका स्वास्थ्य भी उत्तम बना रहेगा। अतः 1 जनवरी 2019 तक बुध के शुभ फल को सुनिश्चित बनाए रखने के लिए गौ माता को हरा चारा या पालक खिलाना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। इससे आपके जीवन में भाग्य का साथ बना रहेगा और आपके जीवन में सभी प्रकार के सुख सौभाग्य की प्राप्ति होने वाली है। तो दर्शकों, आपने देखा बुध के गोचर प्रभाव से आप सभी राशि वालों के जीवन में क्या कुछ होने वाला है परिवर्तन। इसी तरीके से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक रहस्यपूर्ण महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। और एक बात, बेल आइकन को यदि अभी तक आपने प्रेस नहीं किया है तो उसे जरूर प्रेस कर दें। फिर मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।